हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो आपके समक्ष प्रस्तुत करने जा रहा हूँ वो काफ़ी महत्वपूर्ण है। जो बच्चे कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। इसमें एमसीक्यू के अंतर्गत आपके समक्ष क्वेश्चन रहेगा जो हर एक एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण रहेगा। चाहे आप एसएससी के एग्ज़ाम दे रहे हो, चाहे यूपीएससी के एग्ज़ाम दे रहे हो, तो काफ़ी महत्व रखेगा। चलिए देखते हैं हमारा आज जो है एमसीक्यू क्या कहता है। यहाँ पर जो हम कर रहे हैं काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है वन और वन्य जीवन संसाधन, जो आपके एग्जाम व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है। और देखा जाए तो यहाँ जो क्वेश्चन आया है वन और वन जीवन संसाधन के अंतर्गत, और क्वेश्चन है कि वो प्रजातियाँ जो विलुप्त होने खतरे में हैं क्या कहलाती है। क्वेश्चन आप समझ गए होंगे कि वो प्रजातियाँ जो विलुप्त होने के खतरे में हैं उसे हम क्या कहते हैं। क्या उसे आप कमज़ोर प्रजातियाँ कहते हो, या दुर्लभ प्रजाति कहते हो, या लुप्त प्राय प्रजाति कहते हो, या सामान्य प्रजाति कहते हो। तो ये आपके पास चार ऑप्शन है और आपको मैं कुछ समय देता हूँ, आप इसमें से अपना आंसर चूज़ कर लीजिए कौन सा आंसर सही हो सकता है। तो आपने अपना आंसर चूज़ कर लिया होगा कि कौन सा आपका सही है। इससे ये होगा दोस्तों कि आपका जो है नॉलेज बढ़ेगा कि आप कितना सक्षम हो। क्वेश्चन मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूँ कि वो प्रजातियाँ जो विलुप्त होने खतरे में हैं उसे हम क्या कहते हैं। तो देखा जाए तो यहाँ काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखिए, कमज़ोर प्रजातियाँ तो कह नहीं सकते क्योंकि मेंडलीफ ने यही बात बताई थी, उसकी थ्योरी को जो है गलत साबित कर दिया गया था। उसने ये बोला था कि वही जाति, वही प्रजाति जो है नेचर में रह सकती है जो संघर्ष करे, ठीक है, और जो पावरफुल हो। कमज़ोर प्रजातियाँ नहीं रह सकती, वो विलुप्त हो जाएगी। लेकिन गलत है। ऐसे बहुत से हमें जीव जंतु नेचर में देख देखते हैं जो बहुत ही कमज़ोर हैं लेकिन फिर भी बने हुए हैं। तो ये ऑप्शन तो गलत चला गया इसमें। दुर्लभ प्रजाति, दुर्लभ तो दुर्लभ तो मतलब यही हुआ कि बहुत ही रेयर हो, तो रेयर तो हो ही नहीं सकता। और सामान्य प्रजाति जो लुप्त भी ना हो, तो ये सारे के सारे तीनों के तीनों गलत ऑप्शन है, यानी ए बी डी जो है गलत है। हमारा यहाँ पर जो शब्द यूज़ हम करते हैं वह प्रजातियाँ जो विलुप्त होने खतरे में है वो कहलाती है लुप्त प्राय प्रजाति।
अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं तो आपको पता है कि विलुप्त ऊपर लिखा हुआ है और लुप्त प्राय प्रजाति यहाँ पर भी लिखी हुई है। तो ये दोनों काफ़ी आपस में अटैच है। देखिए एमसीक्यू क्वेश्चन करने का अपना एक अंदाज होता है, अपना एक इंटेलिजेंसी होता है। यहाँ पर बच्चे तुक्का नहीं लगा सकते, सिर्फ नॉलेज लगा सकते हैं। कुछ क्वेश्चन ऐसे आपको दिख रहे होंगे जो बहुत ही काफ़ी क्वेश्चन में ही आंसर छुपे होते हैं और इसके लिए थोड़ा सा नॉलेज की ज़रूरत है, थोड़ा समझ की ज़रूरत है। और यही समझ और सोच जो है यहाँ पर Tripan study centre जो है विकसित करने की कोशिश कर रहा है और ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण था। अब चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है हमारा। आपके स्क्रीन पे जो है अगला क्वेश्चन आ गया है, काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये क्वेश्चन बहुत साफ है कि हमारे देश में हाल ही में वन क्षेत्र में वृद्धि हुई है। आखिर देखा जाए तो वनों में वृद्धि किन कारणों से हुई है, क्वेश्चन ये है। क्वेश्चन जब आप पढ़ोगे तो आपको कंफ्यूज हो जाओगे। ये क्वेश्चन तो बहुत ही पता नहीं क्या पूछ लिया है कि हमारे देश में हाल ही में वन क्षेत्र में वृद्धि हुई है, तो क्या वृद्धि हुई तो क्या हुआ, यही सोचोगे। लेकिन यहाँ क्वेश्चन का ये अर्थ होता है कि हमारे देश में हाल ही में वन क्षेत्रों में वृद्धि हुई है, इसका कारण किसको हम माने? ए प्राकृतिक वन विकास वृद्धि को माने, या बी शुद्ध बोए गए क्षेत्र में वृद्धि को माने, या सी विभिन्न एजेंसियों द्वारा वृक्षारोपण को माने, या डी उपयोग में से कोई नहीं। अब देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन, अगर थोड़ा दिमाग लगाइएगा तो आपका आंसर बिल्कुल साफ होगा। और मुझे पता है कि आप आंसर जो है मैक्सिमम प्राकृतिक वन विकास में वृद्धि में ही सोच रहे होगे। तो चलिए सोचिए जो भी है आपका आंसर देखिए, मैं फिर मैं बताता हूँ। तो आपने सोच लिया होगा, क्वेश्चन तो आपको क्लियरिटी आ गई होगी कि हमारे देश में हाल ही में वन क्षेत्रों में वृद्धि हुई है, किन कारणों से हुई है। देखिए प्राकृतिक वन विकास में वृद्धि, प्राकृतिक वन विकास में वृद्धि नहीं हुई है। प्राकृतिक वन विकास तो नष्ट होता जा रहा है, प्राकृतिक वन विकास है लेकिन इसका इतना प्रभाव हमें देखने को नहीं मिला है, तो इसके कारण तो वृद्धि हो नहीं सकती। शुद्ध बोए गए क्षेत्र में वृद्धि, अब ये बोने की बात की गई है, कृषि करने की बात की गई है, तो इसमें तो इसका वन से कोई रिलेशन ही नहीं रह जाता, तो ये तो दोनों तो रिजेक्ट हो गया। अब उपरोक्त में से कोई नहीं भी हो सकता है या विभिन्न एजेंसियों द्वारा वृक्षारोपण। तो आपको पता होना चाहिए कि भारत सरकार ने एक महत्वपूर्ण यहाँ पर प्रोग्राम चलाया है, चलाया है कि बहुत सी एजेंसियाँ जो है पेड़ पौधे लगाने के लिए जो है अग्रसर हैं और लोगों को जागरूक भी कर रहे हैं। तो हमारा आंसर सी होगा कि विभिन्न एजेंसियों द्वारा वृक्षारोपण के कारण जो है हाल ही में हमारे देश में वन क्षेत्रों में वृद्धि हुई है। और देखिए ये वृद्धि उतनी नहीं हुई जितना आप सोच रहे होगे, ये कहते हैं ना एक बाल के तिनके के बराबर हुई है। इससे हमारे पृथ्वी पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि जितना लोगों ने नुकसान पहुंचा चुका है एनवायरनमेंट को, उसमें से जो इन्होंने कुछ वृक्षारोपण किए हैं वो बहुत ही कम सा है। तो आप समझ गए होंगे इसका आंसर सी है, विभिन्न एजेंसियों द्वारा वृक्षारोपण। अब चलिए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन जो हमारे समक्ष आया है काफ़ी महत्वपूर्ण है और क्वेश्चन यहाँ पर पढ़ने पर आपको समझ में आएगा ये क्वेश्चन कहना क्या चाहता है।
क्वेश्चन आप पढ़ सकते हो कि वो प्रजातियाँ जिनकी जनसंख्या उस स्तर पर घट गई है जहाँ नकारात्मक कारकों के सक्रिय रहने पर निकट भविष्य में इसके विलुप्त श्रेणी में जाने की संभावना है। देखिए क्वेश्चन साफ है कि कुछ प्रजातियों की जनसंख्या जो है आए दिन घटती चली जा रही है। अगर इसी प्रकार वो घटता रहा तो आने वाला समय में जो है वो लुप्त प्राय श्रेणियों में जाने की संभावना है। और जो अभी लुप्त होने कगार पे हैं, जो जा रहे हैं, उसको हम कहते क्या हैं? अब क्वेश्चन समझ में आ गया होगा कि जो विलुप्त होते चली जा रही है प्रजातियां, उसको हम क्या कहते हैं कि दिन पर दिन नकारात्मक प्रभाव के कारण विलुप्त हो रही है, उसको कहते क्या है हम? क्या हम उसको स्थानिक प्रजातियां कहते हैं, या विलुप्त प्रजातियां कहते हैं, या कमजोर प्रजाति कहते हैं, या सामान्य प्रजाति कहते हैं? कहते क्या है? तो ये आपको सोचना है, थोड़ा सोचिए और इसका आंसर देखने की कोशिश कीजिए। तो आपने सोच लिया होगा कि इसका आंसर आपने क्या चूज़ किया है, क्योंकि देखिए दोस्तों, इसलिए मैं टाइम देता हूँ थोड़ा सा, क्योंकि इससे जो होता है आपको सही ऑप्शन और अपने ज्ञान का परख करने में बहुत काफ़ी मदद मिल जाती है कि मेरे से पहले आप आंसर दे देती हो और मैं यहाँ पर आंसर भी शो नहीं कर रहा हूँ, इसलिए आपको फ़ायदा ही फ़ायदा है। इसे आप जितना बार देखिएगा उतना आपको फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि कहते हैं ना, कृत कृत अभ्यास से जन्मति हो सुजान रसी अवजात तो शिल्पे परत निशान, यानी बार बार कोशिश करोगे तो जरूर कामयाबी की उस कसौटी पे पहुँचोगे जहाँ पर आपका लक्ष्य है। तो क्वेश्चन चलिए देखते हैं, वे प्रजाति जिनकी जनसंख्या उस स्तर पर घट गई है जहाँ नकारात्मक कारकों के सक्रिय रहने पर निकट भविष्य में ये विलुप्त श्रेणी में जाने की संभावना है, तो उसको हम कहते क्या है? अब क्वेश्चन साफ हो गया। अब देखिए, स्थानीय प्रजाति तो हम कहते नहीं हैं, और विलुप्त के बारे में प्रजाति तो हम कह चुके, समझ चुके हैं कि विलुप्त उसे कहते हैं जो विलुप्त हो चुके हैं, यानी ए बी तो हो ही नहीं सकता। अब बात है सामान्य प्रजाति। सामान्य प्रजाति का मतलब होता है कि जो जो सामान्य है अभी हमारे नेचर में, तो वो भी नहीं हो सकता, यानी ए बी डी तो रिजेक्ट हो गया। अब बात रह गया कमजोर प्रजाति, यानी कमजोर है अभी, जो नकरा जो विलुप्त हो रहे हैं, लोग उसको नष्ट कर रहे हैं। अगर भविष्य में इनको संरक्षण न किया गया और इसी प्रकार से नकारात्मक कारकों के कारण सक्रिय रहने पर ये आने वाला भविष्य में जो है विलुप्त हो जाएंगे। तो हमारा आंसर जो है इसका सी है, यानी कमजोर प्रजातियां। तो आप समझ गए होंगे कि इसका आंसर क्या है, कमजोर प्रजातियां। चलिए आगे देखते हैं आगे क्या है। अगला क्वेश्चन आपके समक्ष आ गया होगा। क्वेश्चन साफ है कि हिमालय भूरा भालू किसका उदाहरण है? हिमालय भूरा भालू जो है, जो हिमालय में पाया जाता है, वो किसका उदाहरण है? ए कमजोर प्रजाति का, बी दुर्लभ प्रजाति का, सी स्थानीय प्रजातियाँ का और डी विलुप्त प्रजाति। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन काफ़ी इंटरेस्टिंग आपसे पूछे जा रहे हैं और ये क्वेश्चन हर जगह महत्वपूर्णता अपना बिखरेगा, चाहे आप क्लास वाइज इसको देख रहे हो चाहे कंपटीशन वाइज देख रहे हो, हर जगह महत्वपूर्ण है और आने वाले भविष्य में भी काफ़ी आपके लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। तो आप इसका जो है आंसर सही पहले चूज़ कीजिए, फिर मैं आपको बताता हूँ इसका आंसर क्या कह सकते हैं हम। देखिए हिमालय भूरा भालू किसका उदाहरण हो सकता है? क्या वो कमजोर प्रजाति है, क्या दुर्लभ प्रजाति है या स्थानिक प्रजाति है या विलुप्त प्रजाति है? देखिए विलुप्त प्रजाति उसे कहते हैं जो खत्म हो चुके हैं, तो इसका डी तो आंसर हो ही नहीं सकता। कमजोर तो कमजोर होने की संभावना रहती है और दुर्लभ भी होने की चांसेस कुछ हद तक बनता है, और स्थानीय प्रजाति तो नहीं बनता क्योंकि हिमालय भूरा भालू स्थानीय प्रजाति नहीं है। तो सी और डी तो चलिए विलुप्त, यहाँ से विलुप्त हो गया यानी खत्म ही हो गया, ये ऑप्शन का कोई मतलब नहीं है। मैं हमेशा एक बात कहता हूँ ना कि अगर आप एलिमिनेट कर देते हो कुछ ऑप्शनों को तो कुछ ही क्वेश्चनों में द्वंद्व रह जाती है। तो यहाँ पर ए और बी में काफ़ी द्वंद्व हो रही है, आपस में टकराव हो रही है। अब या तो आंसर ए हो सकता है या बी हो सकता है, लेकिन हम देखें हिमालय भूरा भालू जो है एक कमजोर प्रजाति नहीं होके एक दुर्लभ प्रजाति है। ये कमजोर नहीं है, ये दुर्लभ है, जो रियल ही दिखती है, कहीं कहीं दिखती है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन बी है वो करेक्ट है, यानी दुर्लभ प्रजाति जो हिमालय भूरा भालू का सबसे अच्छा उदाहरण है। अच्छा चलिए देखते हैं आगे क्या है हमारे समक्ष। यहाँ पर जो क्वेश्चन आया है काफ़ी महत्वपूर्ण है और क्वेश्चन आप देख सकते हो कि क्लियर है कि उत्तर पूर्वी भारत में जनजाति क्षेत्रों के काफ़ी हिस्से जो है वनों की कटाई कर दिए गए हैं। यानी यहाँ क्वेश्चन पूछ क्या रहा है, आप कंफ्यूज हो जाओगे कि उत्तर पूर्वी भारत में जनजातीय क्षेत्रों के काफ़ी हिस्सों वनों की कटाई कर दी गई है। अब किस कारण की गई है? अब क्वेश्चन ये बन जाता है किस कारण की गई है, काफ़ी वनों की कटाई कर दी गई, क्यों की गई है? क्या ये स्थानांतरित खेती के कारण, या बी खनन के कारण, या सी बुनियादी ढांचों के विकास के कारण, या डी उपयोग में से कोई नहीं। सबसे पहले दोस्तों बात होती है क्वेश्चनों को समझना। बच्चे क्वेश्चन समझते नहीं, फटाफट ए बी सी डी करके लगा देते हैं। और कई जगह जो है चैनलों में भी, यूट्यूब चैनलों में भी ऐसे ही जो है बच्चों को बताया जाता है कि आप ना तुक्का लगा के भी आंसर ले सकते हो, लेकिन देखा जाए जहाँ नॉलेज है वहाँ तुक्का नहीं चलती है। समझ लगाओगे तो वो आपके लिए भी भविष्य के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। इसी बात को यहाँ Tripan study centre हमेशा कहता है कि तुक्का नहीं, ठीक है, सिर्फ अंडरस्टैंडिंग रखिए, no tricks only understanding. Trick कभी-कभी चलता है लेकिन समझदारी सदैव ही काम करती है। तो आपने अपना आंसर चूज कर लिया होगा। अब इसी के अंतर्गत मैं देखता हूँ कोशिश करके कि इसमें से आंसर क्या हो सकता है।
देखिए, उत्तरी पूर्वी भारत में जनजाति क्षेत्र के काफ़ी हिस्से वनों की कटाई कर दिए गए हैं। क्यों कहीं करते हैं? क्योंकि उत्तर जनजाति की बात कर रहा है, जनजाति में खनन की बात तो आएगी नहीं, तो खनन तो चलिए खत्म हो जाती है। उपयोग में से कोई तो हम लेंगे नहीं। बुनियादी ढांचे का विकास, क्योंकि जनजातियों में तो विकास का कोई नामो निशान ही नहीं रहती। तो यहाँ पर देखिए तीनों तो ऑप्शन ऑटोमेटिक रिजेक्ट हो गया है। खनन का मतलब होता है दोस्तों बड़े बड़े जो है खुदाई करना, उसमें से कोयला पेट्रोल ऐसे निकालना, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, संभव ही नहीं है। और बुनियादी ढांचों का विकास तो विकास तो हम देखने को मिला ही नहीं। तो इसका मतलब है कि इसका आंसर ए है, स्थानांतरित खेती के कारण। आपको पता ही होगा कि ये लोग जो है जनजाति जो थे वो स्थानांतरित खेती करते थे, यानी जिसे हम झूम खेती कहते हैं, शिफ्टिंग एग्रीकल्चर। ये जो थे घूम घूम के अपना खेती करते थे और वनों को साफ करके जो है खेत करते थे। तो ये कई हिस्सों को जो है वनों की सफाई करते थे और कुछ समय के लिए जो है कृषि करते थे। तो इसी कृषि को हम स्थानांतरित खेती भी कहते हैं, इसे झूम खेती भी कहते हैं। तो जिसका आंसर जो है स्थानांतरित खेती, यानी ये ऑप्शन सही है जो यहाँ पर करेक्ट बताता।